नमस्कार दोस्तों, फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल न्यू अपडेट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आज हम तिहत्तरवीं गणतंत्र दिवस मना रहे हैं, इस सुअवसर पे एक अच्छी खबर निकल कर आई है, वो है दोस्तों हमारे आधार से रिलेटेड। किस प्रकार से panchayat bhawan में फुल आधार सेंटर का कार्य मिलेगा हमारे सी एस सी को, क्या क्या प्रक्रिया करना होगा दोस्तों हमारे सी एस सी को, कौन सी वो कॉन्सेंट फॉर्म आई है panchayat bhawan sifting letter से रिलेटेड, इसके साथ ही दोस्तों किस गूगल फॉर्म को हमें भरना है, इसके साथ ही दोस्तों क्या क्राइटेरिया रखी गई है हमारे सी एस सी के लिए, कुछ कुछ बातें फिर से निकल कर आई हैं। तो चलिए इसे हम स्टेप बाय स्टेप जानने की कोशिश करेंगे फ्रेंड। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से आग्रह करना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल न्यू अपडेट online को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट और प्रैक्टिकल वीडियो हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम आते रहते हैं। जैसा कि दोस्तों एक सप्ताह पहले हमने बताया था आपको कि बड़ी खुशखबरी आ गई है, अब हमारे राज्य झारखंड में सरकार ने बिल पास कर दिया है, जिसके बाद आगे होगा क्या दोस्तों, अब हमारे panchayat bhawan में भी फुल आधार सेंटर का कार्य भी चालू हो पाएगा। ये महत्वपूर्ण न्यूज भी आप शायद जान चुके होंगे। अब दोस्तों आगे हम जानेंगे कि किस प्रकार से panchayat bhawan sifting letter को भरना है, साथ ही दोस्तों कौन सी गूगल की लिंक आ चुकी है जिसे हमारे सी सी वी फिल करके सबमिट कर सकते हैं फुल आधार सेंटर के लिए। लेकिन दोस्तों इसके लिए भी कुछ क्राइटेरिया रखी गई है। ये लिंक आपको अपने डीएम सर के माध्यम से ही मिलेगा। जब ये लिंक आपको मिलेगा तो बहुत सारी क्राइटेरिया है कि क्या-क्या आपके पास होनी चाहिए, तभी इस फॉर्म को दोस्तों आप सक्सेसफुली सबमिट कर पाएंगे। उसके बाद ही आगे का जो भी क्रेडेंशियल बनना हो या जो भी होना हो वो उसके बाद का कार्य है, तो उसे भी हम आगे समझने की कोशिश करेंगे। पहले हम देखेंगे दोस्तों कौन सी गूगल की लिंक है जिसे हमें फिल करना है और उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ों को हमें फिल करना होगा। इसके साथ ही दोस्तों panchayat bhawan sifting letter को भी देखेंगे कि किस प्रकार की फॉर्मेट है उसकी। अभी ये हमारे सभी डिस्ट्रिक्ट में शायद सेंड ना हुई हो, क्योंकि दोस्तों थोड़ा वक्त लग सकता है। आने वाले समय में आप देखेंगे इस प्रकार की लिंक आपको आसानी से अपने सर के माध्यम से प्राप्त हो जाएगी, जिसे आप फिल करके सेंड कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम panchayat bhawan sifting letter को देखते हैं कि वो किस प्रकार की है, फिर हम आगे की बातों को समझने की कोशिश करेंगे। जैसा कि दोस्तों ये रहा panchayat bhawan sifting letter, जिसे आप देख पा रहे होंगे। panchayat bhawan में सीएससी सेंटर चलाने के संबंध में आवेदन पत्र। इस आवेदन पत्र को दोस्तों आपको भरना है। इसके साथ ही दोस्तों पंचायत सचिव से आपको साइन एंड मोहर भी करवाना है, ताकि ये सत्यापित हो सके कि आप panchayat bhawan में आप रेगुलर बैठते हो और वहाँ पे कार्य कर रहे हैं, तभी इस प्रकार की अनुमति पत्र आपको प्राप्त हो सकती है। अब दोस्तों हम आगे बात करेंगे googlelink की, उसमें हमें किस प्रकार से फिल करना है, क्या फिल करना है, कौन-कौन सी आवश्यक चीज़ें उसमें मांगी जा रही हैं।
और किस प्रकार से हम इस गूगल की फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा गूगल की लिंक जिसे हमें फिल करना है दोस्तों, जो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे आधार पेक सेंटर। यहाँ क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले हमें अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम फिल करना है। इसके साथ ही हमें ब्लॉक का नाम भी फिल कर देना है। इसके बाद पंचायत का नाम यहाँ पे फिल करना होगा हमें। इसके बाद दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, शिफ्टिंग एट panchayat भवन, क्या आप panchayat भवन में शिफ्ट हैं या फिर नहीं है, तो येस या नो में आपको जवाब देना है। अगर आप शिफ्टिंग होंगे तो येस कर लेंगे, वरना नो करना होगा। panchayat भवन से रिलेटेड शिफ्टिंग आंसर जब हम दे देंगे तो इसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे C S C I D, तो यहाँ पे हमें C S C I D fill करना होगा। उसके बाद हमें वी नेम, मतलब अपना वी नेम यहाँ पे फिल कर देना है। फिर से हम थोड़ी कर्सर को डाउन करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे जो भी हमारे पास रजिस्टर ईमेल आईडी होगी उस ईमेल आईडी को यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हमें मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कर देना है। साथ ही दोस्तों आप देख पा रहे होंगे व्हाट्सअप की जो मोबाइल नंबर होगी उसे भी यहाँ पे आप फिल कर देंगे। इसके बाद कुछ मेन मेन चीज़ों को आपको फिल करने की आवश्यकता है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि दोस्तों हैविंग किट, क्या आपके पास आधार की किट है या फिर नहीं है, जो फुल आधार की किट होती है, बड़ी मशीन जो होती है, उसके बारे में भी हम आगे जानेंगे। अगर आपके पास है तो यस कर देंगे और नहीं है तो नो करेंगे। तो जैसा कि दोस्तों अगर आपको फुल आधार सेंटर लेना है तो यहाँ पे यस करना होगा। इसके बाद दोस्तों फिंगर सेल्फ सीरियल नंबर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो बेहद ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास आधार की फुल किट है तो दोस्तों ये फिंगर सेल्फ सीरियल नंबर हमें यहाँ पे फिल करना होगा। ये मशीन किस प्रकार की होती है तो चलिए इसके बारे में भी थोड़ी हम जान लेंगे। जैसा कि दोस्तों फुल आधार सेंटर में गाइड करने के लिए इस प्रकार की फुल आधार फिंगरप्रिंट डिवाइस होती है दोस्तों, जिसे आप देख पा रहे होंगे। इसकी सीरियल नंबर को दोस्तों हमें इस गूगल की लिंक पे फिल करने की आवश्यकता होगी यहाँ पे। इसके बाद क्या करना है दोस्तों, आयरिस की सीरियल नंबर भी यहाँ पे फिल करने की आवश्यकता होगी। जैसा कि दोस्तों हमारी यूसीएल में जो आयरिस डिवाइस यूज होती है उसकी सीरियल नंबर भी होती है। ये आयरिस डिवाइस दोस्तों अलग है। फुल Aadhar Enrollment किट की जो आयरिस डिवाइस होती है दोस्तों वो थोड़ी अलग होती है। वो किस प्रकार की होती है तो चलिए उसे भी हम एक बार देखेंगे। फुल Aadhar Enrollment किट में जो आयरिस डिवाइस होती है दोस्तों कुछ इस प्रकार की होती है, जिसे दोस्तों आप हमारे कर्सर के पास देख पा रहे होंगे। कुछ दोस्तों इस प्रकार की आयरिस डिवाइस होती है जिसे आप देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों क्या करना है, आयरिस डिवाइस की सीरियल नंबर भी यहाँ पे फिल कर लेना है। अगर आपके पास आधार की फुल किट अवेलेबल है तो उसकी सीरियल नंबर को आपको यहाँ पे फिल कर देना है दोस्तों। इसके बाद क्या करना है, फिर से कर्सर को थोड़ी डाउन करेंगे। उसके बाद आपके पास जो भी सर्टिफिकेट होगा, चाहे वो सुपरवाइज़र का हो या फिर ऑपरेटर का हो, उस सर्टिफिकेट नंबर को यहाँ पे आप फिल कर देंगे। उसके बाद सिंपली आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट कर देंगे फ्रेंड, आपकी जो भी क्वेरी होगी वो हमारे C S C S P B team के पास पहुँच जाएगी। इसके बाद दोस्तों जो भी आपकी जो भी आगे की अपडेट होगी दोस्तों वो व्हाट्सएप के माध्यम से या फिर मोबाइल कॉलिंग के माध्यम से आपको या फिर ईमेल के माध्यम से बताया जाएगा। ये जो गूगल की लिंक है दोस्तों या फिर sifting letter है, ये आपके सीनियर सर के माध्यम से आपको प्राप्त होगा। ये अभी हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स अभी आपको अवेलेबल नहीं होगा फ्रेंड, इसके लिए थोड़ा अभी आपको वेट करना होगा। जैसे ही कुछ क्वेरी आती है तो ये भी लिंक आपको प्रोवाइड हो जाएगी। ये इंपॉर्टेंट वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं और वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.